दोस्तों नमस्कार, मैं राजेश आप सभी को हमारे अपने YouTube channel smart gardening guide में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो टॉपिक रखा गया है, पालक को घर में हम कैसे उपजाएं और उसका कैसे उपयोग करें और उससे क्या फ़ायदा है, ये सब एक छोटा सा वीडियो के माध्यम से दिखाया जाएगा। दोस्तों टॉपिक शुरू होने से पहले मैं आप लोग को यह बताना चाहता हूँ,
आज जो है।
हमारा स्पेशल डे है पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस। दोस्तों मैं सभी भाइयों को पंद्रह अगस्त और स्वतंत्रता दिवस को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। और अपना टॉपिक स्टार्ट होने से पहले मैं एक देशभक्ति वीडियो दिखाऊंगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें, तभी जाकर के अच्छा लगेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
जो करे इनको जुदा, मजहब नहीं इल्जाम है। हम जिएंगे और मरेंगे ऐ वतन तेरे लिए। जो करे इनको जुदा, मजहब नहीं इल्जाम है। हम जिएंगे और मरेंगे ऐ वतन तेरे लिए।
दोस्तों जैसा कि आप लोग को पहले बताया गया था कि आज का जो टॉपिक है वो है पालक। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि मैंने अपने घर के बालकोनी में पालक लगाया हुआ है और उसको निकाल रहा हूँ। निकालने के बाद में उसको किचन में यूज करेंगे। दोस्तों पालक एक साग सब्जी है जो सर्दियों के मौसम में सबसे स्वास्थ्यवर्धक सब्जी मानी जाती है। पालक में जो गुण पाए जाते हैं वो सामान्यतः अन्य सब्जियों में नहीं पाए जाते। पालक में लोहे का अंश भी बहुत अधिक रहता है, इसलिए पालक खाने से खून के लाल कणों की संख्या बढ़ती है।
पालक हमारे सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। पालक का सेवन सब्जी के रूप में, सलाद के रूप में, सूप बनाकर या जूस बनाकर भी करते हैं। पालक में भरपूर मात्रा में vitamin K, vitamin A, manganese, iron, vitamin C, vitamin B two, vitamin E, calcium और प्रोटीन पाया जाता है। दोस्तों, पालक खाने से हमें बहुत लाभ है। पालक में विटामिन ए के भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे आँख की रोशनी के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। पालक में आयरन का अच्छा स्रोत है, जो हमारे शरीर में खून की कमी को दूर करता है और हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। पालक मांसपेशियों को मजबूत बनाए रखने में मदद करता है। पालक में काफ़ी कम कैलोरी और वसा होता है, जो वजन कम करने में मदद करता है। पालक का जूस पीने से रूखी त्वचा नरम और मुलायम हो जाती है। पालक में फॉर्मिक एसिड और कैल्शियम पाया जाता है, जो गर्भवती महिलाओं के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। तो जैसा कि दोस्तों ये सब सारे चीज़ पालक का जो गुण बताया गया, तो हमको यह होना चाहिए कि हमें अपने घर में पालक को लगाएं और उसको यूज करें। Thank you दोस्तों, आशा करता हूं कि यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, गुड डे।